तो दोस्तों शुरुआत करते हैं अब Will Eternal episode twelve की। Do लिंगफे को होश आ जाता है और वो वहाँ पर शाह को ढूंढ रही होती है, उसका नाम चिल्ला रही होती है। कुछ देर बाद उसे शाह दिखाई देता है, उसके पास जाती है और उससे बोल रही होती है, मैं तुम्हारा नाम चिल्ला रही थी बट तुमने एक बार ही आवाज़ क्यों नहीं लगाई? शाह पूछ रहा होता है, क्या तुम दोबारा मेरे बारे में चिंता कर रही हो? डू लिंगफे मना करती है और कह रही होती है कि अगर तुम मेरी वजह से मर गए तो फिर मेरे ऊपर तुम्हारा कर्ज रहेगा। फिर उन तीनों के सामने चैन्यू आता है, उनसे बोल रहा होता है कि तुम तीनों हमारे स्पिरिचुअल सेक्रीफाइस का पार्ट बन सकते हो और हमारी फैमिली की हेल्प भी कर सकते हो। शाह बाओचन चैन्यू को देखकर वहाँ से भागने लग जाता है क्योंकि जो फॉर्मेशन होती है वो पूरी तरीके से बंद नहीं हुई होती, बट वो फॉर्मेशन से बाहर नहीं निकल पाता क्योंकि वहाँ पर वो लड़की आ जाती है और वो शाह बाओचन को रोक लेती है। इधर डू लिंगफे और फेंगी चैन्यू से लड़ रहे होते हैं। डू लिंगफे के हाथ में एक पिल होती है और वो पेड़ की ओर फेंकती है। जब वो पिल वहाँ पर जाती है तो फिर अचानक से वहाँ पर ब्लास्ट हो जाता है। ब्लास्ट होने के बाद वो देखते हैं कि वहाँ पर यूनफे होता है और उसको कई सारी स्टेम ने जकड़ रखा होता है। इधर शाह बाओचन दोबारा भागने की कोशिश कर रहा होता है, बट जो लड़की होती है वो अपना स्कार्फ फेंकती है और उसे गले में लपेट लेती है। अब वो फॉर्मेशन पूरी तरीके से क्लोज हो जाती है और जो शाह बाओचन का गला होता है वो बहुत ज़्यादा घुट रहा होता है। अभी शाह बाओचन को गुस्सा आ जाता है और वो स्कार्फ को अपने हाथों से फाड़ देता है। इसके बाद वो अपनी स्वॉर्ड निकालता है और एक अटैक करता है उस लड़की पे और उस अटैक के दौरान उस लड़की मारी जाती है। वो अटैक इतना पावरफुल होता है कि जो फॉर्मेशन होती है उसमें भी एक होल हो जाता है। शाह बाओचन खुश हो रहा होता है और वो सील की ओर जा रहा होता है। तभी वो देखता है कि डू लिंगफे के पास में यूनफे होता है और बेहोश पड़ा हुआ होता है। फिर वो यूनफे के पास जाता है, उसे कुछ पिल्स दे रहा होता है ताकि उसकी स्पिरिचुअल पावर वापस आ जाए। उन पिल को खाने के बाद यूनफे थोड़ा सा रिकवर हो जाता है। यूनफे उन तीनों से बोल रहा होता है कि तुम्हें यहाँ पर रुकना नहीं चाहिए, तुम्हें यहाँ से जाना चाहिए, जगह बहुत ज़्यादा खतरनाक है। तभी वहाँ पर जो स्पिरिचुअल ट्री होता है वो अचानक से एक मॉन्स्टर बन जाता है और वहाँ पर चारों ओर बहुत बड़ी बड़ी स्टेम आ जाती है। शाहबाजन बोल रहा होता है कि अभी फॉर्मेशन क्लोज नहीं हुई, तुम सबको वहाँ से जाना चाहिए। फिर वो चारों भागना स्टार्ट कर देते हैं। तो फिर शाओ ने यूनफे को पकड़ रखा होता है और वो आसानी से वहाँ से बाहर निकल जाती है, बट उसके अंदर रह जाते हैं फेंगे और शाओ बाशान। उन दोनों का पीछा स्टैम कर रही होती है। तो फिर शाओ बाशान उनसे बचने में कामयाब हो जाता है और वो बाहर जा रहा होता है। तभी उसके सामने फेंगी आता है और वो बोल रहा होता है कि तुम मुझे फेवर करना होगा। फिर वो सामने से हट जाता है, जो स्टेम होती है वो शाह बाओचन को पकड़ लेती है। शाह बाओचन हेल्प के लिए फेंगी को बुला रहा होता है, बट फेंगी उसकी हेल्प नहीं कर रहा होता और वो बोल रहा होता है कि तुम पिछली बार लकी थे, बट तुम यहाँ से बच के नहीं निकल पाओगे अब। जैसे ही फेंगी भी जाने की कोशिश कर रहा होता है तभी वहाँ पर एक और स्टेम आती है और वो भी उसे पकड़ लेती है। शाह बाओचन भी होश में होकर बोल रहा होता है कि मैं यहाँ नहीं मर सकता हूँ। तभी अचानक से उसके अंदर एक पावर आती है और वो सारी स्टेम को तोड़ देता है। इधर फेंगी शाह बाओचन को देख लेता है और बोल रहा होता है कि अगर मैं यहाँ से बाहर नहीं जा सकता हूँ तो फिर तुम भी नहीं जाओगे। फिर वो शाह बाओचन पे अटैक कर देता है और तभी वहाँ पर ब्लास्ट होता है। उस ब्लास्ट की वजह से शाह बाओचन सील से बाहर निकल जाता है और फेंगी वहीं पर फंस जाता है। फिर फेंगी के पास चेन्यू जाता है और वो उसे वहीं पर मार देता है। इसके बाद शाह बाओचन माउंटेन पर जाता है और वहाँ पर वो डू लिंगफे और यूनफे से मिल रहा होता है तो बता रहा होता है कि मेरी जान बचाई है फेंगी ने, उसने मुझे धक्का दिया ताकि मैं बाहर निकल सकूँ और वो वहीं पर फंस गया।
डू लिंगफे बोल रही होती है इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है और हमें जल्द से जल्द यहाँ से बाहर निकलना होगा। एक अंडरग्राउंड पैलेस होता है और वो चैन फैमिली का होता है। वहाँ पर चैन फैमिली के सारे लोग होते हैं और वो फॉर्मेशन तैयार कर रहे होते हैं। फिर वहाँ पर चैन भी पहुँचता है और वो फैमिली के हेड से माफ़ी मांग रहा बोल रहा होता है कि मैं सिर्फ एक ही डिसिपल को मार पाया। फिर वो हेड बोल रहा होता है तुम्हें पता है कि हमारे पास सिर्फ कुछ दिन बाकी हैं, अगर ये हम फॉर्मेशन पूरा कर लेंगे तो फिर हम अपनी डेस्टिनी को बदल सकते हैं। इस वजह से तुम्हें उन डिसिपल को यहाँ से ज़िंदा बाहर नहीं जाने देना है। डू लिंगफे अकेली बैठी होती है, बहुत ज़्यादा उदास होती है और वो पूछ रही होती है क्या हम यहाँ से बाहर निकल सकते हैं, कि फेंगी के लेवल सेवन होता है बट वो वहाँ से बाहर नहीं निकल पाता है। शाह वचन डू लिंगफे के पास जाता है, उससे पूछ रहा होता है क्या तुम रो रही हो, तो फिर डू लिंगफे मना करती है। फिर शाह वचन बोल रहा होता है कि मेरी भी कैसी फेट है कि मैं यहाँ पर फंस गया हूँ। तभी डू लिंगफे खड़ी होती है और शाह वचन से पूछ रही होती है कि तुम हमेशा लाइफ और डेथ को हमेशा वैल्यू देते हो, क्या तुम्हें डर लग रहा है? शाह वचन हाँ बोलता है और कह रहा होता है कि जितना मैं यहाँ से बाहर निकलना चाहता हूँ मैं उतना ही फंसता जा रहा हूँ। तो फिर डू लिंगफे बोल रही होती है मुझे भी डर लग रहा है, लेकिन मैं यहाँ पर बैठकर अपनी मौत का इंतज़ार नहीं कर सकती हूँ। हम तीनों मिलकर साथ में कोशिश करेंगे और वापस सेक्ट में जाएंगे। अब यूनफे की हालत पहले से ठीक हो गई होती है तो फिर शाओ उसके पास जाता है और उसकी चेस्ट पर हल्का सा पंच मारता है, बोल रहा होता है कि मुझे ये सब करने को शाओमी ने बोला था। यूनफे उससे माफ़ी मांग रहा होता है। फिर डूलिंगफे वहाँ पर आती है और उनफे से पूछ रही होती है कि यहाँ पर क्या हुआ है। यूनफे बता रहा होता है कि जब मैं कई महीने पहले यहाँ पर आया था तो फिर मुझे पता चला था कि जो चैन फैमिली के लोग थे वो एक एक करके सबको मार रहे थे। मैं जितने भी विलेज और माउंटेन पर गया वहाँ पर सिर्फ मुझे लाशें ही मिली और जो भी उन लोगों की सोल थी वो उनका यूज़ कर रहे हैं अपनी फॉर्मेशन को और ताकतवर बनाने के लिए। इसके बाद वो तीनों वहाँ से जा रहे होते हैं, तभी अचानक से उन पर एक अटैक होता है। वो अटैक चेनवे ने किया होता है। उस अटैक के दौरान वो तीनों बुरी तरीके से घायल हो जाते हैं। चेनवे डूलिंग के पास जाता है और उससे बोल रहा होता है कि अगर तुम्हें रिवेंज लेना हो तो फिर तुम मेरा नाम याद रखना अगली लाइफ के लिए, मेरा नाम है चेनवे। फिर डूलिंग फिर शाहवचन से बोल रही होती है कि तुम्हें ये खबर हमारे पीक में देनी है, तुम्हें वहाँ पर जल्द से जल्द पहुँचना होगा और हमारे लिए हेल्प लेकर आनी होगी। तो फिर शाहवचन की बात मान जाता है और वो वहाँ से भाग जाता है।